तो देखें किस तरीके से इतने बड़े सिंडिकेट का भंडा फोर्ड होने के बाद कॉंगरस का कनेक्शन सामने आ रहा है तो दिल्ली में करोडों के कोकेन कांड में फसे कॉंग्रेस नेता के पब्लिकेशन हाउस के बाहर से ये ग्राउंड रिपोज आपको दिखाते हैं तो दिल्ली पुलिस की स्पेशल टीम ने एक बड़े इंटरनाशनल ड्रक सिंडिकेट का भंडा फोड किया है जिसका मास्टर माइन तुशार गोयल है यह कॉंपलेक्स इसलिए हम आपको दिखा रहे हैं क्योंकि इसी कॉंपलेक्स में तुशार गोयल का एक पब्लिकेशन चलता है जो की तुशार पब्लिकेशन के नाम से तुशार पब्लिकेशन के नाम से यहाँ पे रेजिस्टर्ड है जब हम अंदर गए थे उस कॉम्पलेक्स में गए अंदर हम बात करने की कोशिश जब हमने की तो हलाकि फिलहाल हमें उसके चौप पे कोई भी नहीं मिला है इसके साथ ही अगर हम बात करें अब तुशार गोयल के पहले तो पॉलिटिकल कनेक्शन की बात करते हैं तो काफी जब पॉलिटिकल कनेक्शन भी तुशार गोयल का निकल कर सामने आया है क्योंकि 2022 में उसे दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस की तरफ से आर्टी आई सेल का चेर्मेन भी बनाया गया था ये 2022 की बात है उसके बात अगर हम जाच के डायरे की बात करें क्योंकि जिस तरह से पॉलिस ने उसे गिरफतार किया है और उसके बात जाच में जो चौकाने वाले कुलासे हुए हैं उसके डी कंपनी से कनेक्शन सामने आया है और बात अब हम करें चुकि 5,000 कड़ोर रुपे का कोकिन बरामद हुआ था तो वो कोकिन जो है वो दिल्ली से मुंबई ट्रांसफर होना था अब मुंबई में किन हाई प्रोफाइल को हाई प्रोफाइल लोग है से कौन से हाई प्रोफाइल लोग थे जिनके पास ये रख्की सप्लाई होनी थी इस एंगल को ले करके भी पुलिस जाच कर रही है और इसके साथ ही पुलिस पूछताच में ये भी जाच कर रही है जो सू भी खंगा रही है कि आकर मुंबई में ऐसे कौन से हाई प्रोफाइल लोग थे जिनको ये सप्लाई जो है पहले दुबई से आता है दिली फिर दिली से इसकी सप्लाई मुंबई होनी थी हलाकि ये तमाम एंगल है जसे ले करके पुलिस लगतार तुशार गोयल से और जो साथ अपराधियों को कैसे सबक सिखाया जा रहा है लगतार फुलो अना अक्शिन जो सरकार का है वो जा रही है इसी कड़ी में मिर्जा पूर और गाजियबाद में जो मुटभेर हुई उसमें तीन शातिर अपराधियों को गरफतार किया गया है इनके कहां कहां कैसे कैसे कनेक् पुलिस का कहर योगी राज में अपराध बर्दाष्ट नहीं पुलिस का अक्शन बदमाशों का इनकाउंटर मिर्जा पुर और गाज़बाद में बदमाशों पर पुलिस के हर बन कर तूटी है जहां पुलिस ने मुटभेर के दौरान बदमाशों को गिरफतार करने में कामियाभी हासिल की है ये बदमाश लंबे अर्दसे से पुलिस के निशाने पर थे यूपी के सियंग योगी आदितनाद का मैसेच क्लियर है कि यूपी में अपराद बरदाश्ट नहीं किया जाएगा और यूपी पुलिस उसी नक्षे कदम पर चल रही है अपरादों को लेकर जीरो टॉलरेंस की नीटी पर काम कर रही योगी की पुलिस का बदमाशों पर एक्षिन जारी है अस्पताल के बेट पर करा रहे ये बदमाश मिर्जापुर की आब और हवा खराब करने की कोशिश में लगे थे ये लोग चेंज स्नैचिंग और लूट की बारदातों को लंबे समय से अंजाम देते आ रहे थे और आब इनकी नजर मिर्जापुर के प्र और इनको जिला स्पताल रपरी आगए जहां की इस तो अप्रादियों ने यहाँ पर इंगे पुलिस ने चलने के फा게 दिली और गाज़वाद किंदुट पुलिस ने नौईडा दिल्ली और गाज़बाद में दूट की घटना को अंजाम देने वाले बदमाश को मुटभेड के बाद गिरफतार किया है मुटभेड के दौरान एक बदमाश के पैर में गोली लगी वहीं दूसरा बदमाश मौके से परार हो गया पुलिस ने शातिर बदमाश के पास से कई हतियार और लूट का सामान बरामत किया है पुलिस के आक्षिन का ही नतीजा है कि बदमाशों में खौफ है और C.M. योगी आधितनाथ का भी संदेश इससाफ है कि यूपी में अपराथ करोगे तो बक्षे नहीं जाओगे प्रफखबर बिहार से आपको बता दे बिहार के पूर्व मंत्री ब्रिज प्रसाद बिहारी के हत्यकार मामले में सुप्रिम कोट की ओड़ से आपको बता दे दो लोगों को उम्रकैत की सजा सुनाई गई है इसी के साथ में पूर्व सांसत सूरज भान सिंग और राजन तिवारी समेथ छे लोगों को इस पूरे मामले में बरी कर दिया गया है आपको बिखाते है इस रिपोर्ट में बिहार के पूर्व मंत्री ब्रज बिहारी प्रस्ताद की हत्या केस पे सुप्रीम कोट ने आज अपने फैसले में पूर्व विधायक मुन्ना शुकला और मंटू तिवारी को उम्रकैत की सदा सुनाई है वहीं सुरजवान और राजनतिवारी समेथ छे को बरी करने वाले पत्ना आई कोट के पैसले को बरकरार रखा है पूर्व मंत्री ब्रज बिहारी प्रसाद की हत्या कैसे हुई थी? इसके लिए आपको लिये चलते हैं फ्लाश बैक में जून का महीना था शनिवार का दिन था और तारीख थी 13 जून 1998 पत्ना शहर के इंद्रागादी इंस्टिटूट अफ मेडिकल साइंस यानि IGI MS अस्पताल में बिहार के पूर्थ मंत्री ब्रज बिहारी प्रसाद एडमिट थे इसी दौरान एक एमबेस्टर कार और एक बुलिट IGI MS अस्पताल में घुस्ती है और गोलियों की तर-तरा हट तूंजने लगती है और वो आवास थी उन गोलियों की जिसका निशाना बढ़ रहे थे ब्रज बेहारी प्रसाद इस दौरान ब्रज बेहारी प्रसाद का गाड भी मारा गया ब्रज बिहारी प्रसाद उन दिनों RGD में आ गये थे और उन्होंने हाजीपूर से लेकर चंपारण तक RGD को मजबूत करने में एहम भूमी का निबाई थी है इंजिनरिंग के चात्र होने की बजह से उन्हें मंत्राले भी इसी से सम्वंधित दिया गया था ब्रज बिहारी प्रसाद के हत्या में जिन पर आरोब दाखिल के गए उनमें सतीश पांडे, मुन्ना शुकला, मंटू तिवारी, ललन सिंग और सूरज भान सिंग भी शामिज ले मगर बाद में कोट ने सब को भरी कर दिया था पट्टा हाई कोट के फैसले के खलाब ब्रज बिहारी प्रस्ताथ की पत्मी, रबा देवी ने सुप्रीम कोट का दरवासा खट-कटाया और हाई कोट के फैसले को चिरौती दी थी जिसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने फैजला सुनाते हुए दो आरोप्यों को उम्र कैथ की सजा सुनाएगे व्यूरो रिपोर्ट रिपपलिक भारत